बचपन के दिनों को याद कर भावुक हुए सोहेल, बोले सलमान बेहतरीन गेंदबाज थे, लेकिन खेल पीछे छूट गया। सोहेल खान मीडिया से बातें करते हुए बोले, मैं अरबाज और सलमान मुंबई के अपने गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर क्रिकेट खेला करते थे। सलमान को क्रिकेट सबसे ज्यादा पसंद था। हमें लगता था कि वे क्रिकेटर बनेंगे। पता नहीं कब और कैसे वे अभिनेता बन गए। बॉलीवुड का क्रिकेट से गहरा रिश्ता है। दोनों ही देश के सांस्कृतिक ताने बाने का अहम हिस्सा है। कुछ ही दिनों में सेलिब्रिटी क्रिकेट लीग का आगाज होने जा रहा है। इस सीजन में भी बॉलीवुड के कई स्टार्स क्रिकेट खेलते नजर वाले हैं और सोहेल खान उन्हीं में से एक हैं। हाल ही में मीडिया से बातें करते हुए उन्होंने क्रिकेट जुड़े कई खुलासे किए। सोहेल खान मीडिया से बातें करते हुए बोले, मैं अरबाज और सलमान मुंबई के अपने गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर क्रिकेट खेला करते थे। सलमान को क्रिकेट सबसे ज्यादा पसंद था। हमें लगता था कि वे क्रिकेटर बनेंगे। पता नहीं कब और कैसे वे अभिनेता बन गए। सलमान एक बेहतरीन गेंदबाज थे और जब वो बाएं हाथ से गेंदबाजी करते थे अच्छे अच्छों के छक्के छुड़ा देते थे। सोहेल अपनी बात जारी रखते हुए कहते हैं, सलमान अचानक ही फिल्मों आ गए थे। अपनी पहली फिल्म के बाद ही वे स्टार बन गए थे। बॉलीवुड में मिली इस सफलता के बीच में क्रिकेट कहीं खो गया। उन दिनों सलमान के ऊपर कई जिम्मेदारियां भी आ गई थी। उनका सारा फोकस फिल्मों पर शिफ्ट हो गया था, लेकिन सच यही है कि क्रिकेट से सबसे ज्यादा प्यार भी उन्हें ही था। अभिनेता सोहेल खान से जब उसी इंटरव्यू में पूछा गया कि वे अपने बेटे निर्वाण को क्या सलाह देना चाहेंगे, इस सवाल के जवाब में सोहेल कहते हैं, निर्वाण जो चाहे कर सकते हैं। अगर उन्हें अभिनय करना है तो वे किसी अच्छे अभिनेता के साथ रहकर काफी कुछ सीख सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि अगर आपको अभिनेता बनना है तो पहले किसी निर्देशक का असिस्टेंट बनना जरूरी है। निर्वाण अजय देवगन, अक्षय कुमार, पंकज त्रिपाठी, शाहिद कपूर और नाना पाटेकर जैसे अभिनेताओं के साथ रहकर अभिनय की बारीकियां सीख सकते हैं।